नमस्कार दोस्तों, जय हिंद। Dk Yadav news में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज हम देखेंगे pakistani media की एक और लेटेस्ट डिबेट। लेकिन उससे पहले यदि आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें, वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, कमेंट करें और शेयर करें। आइए देखते हैं वीडियो। जय हिंद, वंदे मातरम।
पता है कि तालिबान, जो Pakistan के तालिबान हैं, उन्होंने खैबर पख्तूनख्वा के पास जो है दो इलाकों पे कब्ज़ा किया था और कब्ज़ा करने के बाद हुआ ये है कि अ, वहाँ पर वो अपनी ही अ, मतलब हुकूमत बना रहे हैं और उन, उसके बाद उनका कहना ये था कि वो वहाँ पर अपनी हुकूमत बनाने के साथ पूरे Pakistan में अपनी हुकूमत लेकर आएंगे और वो अपने हिसाब से मुल्क पूरा चलाएंगे। और सुनने में ये भी आ रहा है कि दूसरा प्राइम मिनिस्टर भी तालिबान ने एक वो मुंतखब कर दिया। आप
देख रहा था कि Pakistan के जो आर्मी चीफ हैं, नए आर्मी चीफ, वो कह रहे थे कि Pakistan के अंदर एक नेशनल कंसेंसस चाहिए कि हमें इक्तिसादी चैलेंजेस हैं और जो दहशतगर्दी के रिलेटेड चैलेंजेस हैं उनके लिए इकॉनमी एंड टेररिज्म के ऊपर नेशनल कंसेंसस चाहिए। वैसे
इसकी वजह से उसकी अफगान गवर्नमेंट को इंडल्ज किया गया था। आज वेस्टर्न जो पावर्स हैं वो ख़ुद तो कतर में अमेरिका ने तालिबान के साथ बातचीत की, मुआहदा किया।
जो मेरे पास खबर है, एटलीस्ट ये इत्तेफाक राय ज़रूर हुआ है कौमी सलामती के इजलास में जो सिविल और जो अस्करी क़यादत है कि कम अज़ कम कलअदम तहरीक तालिबान Pakistan के साथ जो बराह रास्त मुज़ाकरात जो पिछली हुकूमत कर रही थी और ये हुकूमत भी उसको कंटिन्यू किया था पॉलिसी को।
ये तो तालिबान का एक जो तहरीक तालिबान Pakistan है उसका ये शुरू से एजेंडा रहा है और बुनियादी तौर पे जो इनका जो सारी ये खून खराबा और ये जिहाद के नाम पे जो दहशतगर्दी की कार्रवाइयाँ इन्होंने की थी Pakistan में, वो ज़ाहिर है ये नहीं थी कि हम जो है वो किसी को दहशतगर्दी की वजह से मार रहे हैं इसलिए कि हमें दहशतगर्दी पसंद है, बल्कि उनका जो एजेंडा जिसको वो लेके चल रहे थे वो यही था कि हम Pakistan में एक इस्लामी निज़ाम जो है वो नाफिज़ करना चाहते हैं। और इस हवाले से उनके आप अगर लिटरेचर देखें, पॉम्फलेट देखें, उनके आइन व मंशूर देखें तो उसमें उन्होंने क्लियरली डिक्लेयर किया हुआ है कि हमारा मकसद जो है वो इस्लामी निज़ाम का नफाज है और उस मकसद के लिए ये जो मीन्स हैं जिसमें जिहाद है, जिसको हम दहशतगर्दी कहते हैं, या मिलिटेंसी है या यूज़ ऑफ फोर्स है, ये सारे उसके मीन्स हैं, असल डेस्टिनेशन तो वो है। तो इसमें ज़ाहिर है कि आपको पता होगा कि जब स्टेट ने जो है उनके साथ मुआहिदा किया कि आप Pakistan में कोई कार्रवाई नहीं करेंगे। तो उस मुआहिदे को कराने में जो ज़ामन का किरदार है या पीछे से जो एक तरह का बैकअप का किरदार है, वो अफ़गानिस्तान के तालिबान ने जो है वो किया था। उसकी वजह ये थी कि उस वक्त ज़ाहिर है अफ़गानिस्तान में जो अमरीकी इनखला का अमल चल रहा था और ये सारी जो सिनारियो था, उसमें Pakistan की सिक्योरिटी फोर्सेस, इंटेलिजेंस एजेंसीज और एस्टेब्लिशमेंट जो है वो तालिबान के साथ बिल्कुल शीर व शक्कर थी। और उस वक्त तासर ये दिया जा रहा था कि हमने कोई बहुत बड़ा जो है वो मार्का सर कर लिया है और अफ़गानिस्तान हमने फ़तह कर लिया है। आपको याद होगा कि Pakistan मिलिट्री इंटेलिजेंस के एक बास ने वहाँ जाके एक मुख्तसर सा अपना जो है एंट्री दे के तो एक पिक्चर भी बनाई थी जब अफ़गानिस्तान से जो है वो अमरीकी निकले थे। <coughs> तो इस हिसाब से तालिबान ने वक्ती तौर पे जो है अपनी कार्रवाइयाँ उनको रोक दिया था। इसका मतलब ये नहीं कि उन्होंने हथियार फेंक दिए या दहशतगर्दी जो है वो ख़त्म कर दी। तो अब ये नवंबर में जो कुछ हुआ जिसकी वजह से उनके दरमियान ये मुआहिदा जो है वो रिन्यू नहीं हो सका, इसकी तजदीद नहीं हो सकी, उसकी क्या वजह है? इसका मतलब ये हरगिज़ नहीं कि कोई तालिबान बदल गए या स्टेट ऑफ Pakistan की जो ओरिएंटेशन है उसमें कोई फ़र्क आ गया, बल्कि इसका मतलब ये था कि उनके जो बैकर्स हैं अफ़गानिस्तान में बैठे हुए, उनके साथ Pakistan के ताल्लुकात में काफ़ी बड़ा जो है एक तरह की रिफ्ट, एक तरह की बल्कि आप यूँ समझ लें कि कॉन्फ्लिक्ट टाइप चीज़ जो है वो क्रिएट हो गई है। और उसकी वजह यह है कि ये सरहदों पे जो आमदोरफ्त के हवाले से सारा मामला चल रहा था, जिसको ज़ाहिर है कि Pakistan की हमेशा से ये कोशिश रही है हर अफ़गान रजीम के दौरान कि किसी तरीके से जो है वो बॉर्डर्स को सील किया जाए, यानी कंट्रोल किया जाए और वहाँ से जो भी मूवमेंट हो वो कंट्रोल्ड मूवमेंट हो। जबकि जो बॉर्डर्स हैं अफ़गानिस्तान के साथ Pakistan के, वो बलूचिस्तान के चमन से लेके तो इलाका गैर जिसको आप कहते हैं पेशावर तक, उनमें जो है एक फ्री मूवमेंट का एक तसव्वुर है जो सदियों से चला आ रहा है। और इस इलाके के लोग जो हैं, पख्तून लोग ज़्यादातर, वो ये समझते हैं कि हम एक ही लोग हैं और हमारी आपस में बिज़नेस है, विच इज़ ट्रू, रिश्ते हैं, आपस में शादियाँ होती हैं, एक आमदोरफ्त का एक सिलसिला चल रहा होता है। तो वो किसी तरह के कोई बॉर्डर कंट्रोल या इस चीज़ पे बिलीव नहीं करते। लेकिन Pakistan की हमेशा ये ख्वाहिश रही है कि हमारी पसंद की जो हुकूमत आए उसको बुनियाद बना के तो हम किसी तरीके से इस बॉर्डर को एक परमानेंट शक्ल दे दें। चूँकि अफ़गानिस्तान के साथ ये इसका नंबर वन अनरिजॉल्व्ड इशू है। ये जो बॉर्डर है अंग्रेज़ों के ज़माने में ग़ालिबन 1890s में जो है ये ड्यूरेंट लाइन के नाम से जिसको आप कहते हैं कि अंग्रेज़ ने खींची थी अफ़गानिस्तान के साथ अमन कायम करने के लिए। लेकिन अफ़गानियों का शुरू दिन से इस पे ये मौक़िफ़ रहा है कि ये हमारे साथ एक कॉलोनियल दौर में ज़्यादती हुई।
साहब ने ये बात की है, एक तो ये नई बात नहीं है, कोई भी आदमी आता है वो यही बात करते हैं अक्सर, पहले भी आदमी। बात यह है कि इसके ऊपर जो पावरफुल सेंटर्स हैं उस पर इकदाम क्या करेंगे? क्या वो मुल्क की जो दीगर सियासी जमातें हैं क्या उनको वो एतमाद में लेने की कोशिश करेंगे इस अहम इशू के ऊपर? जैसे आपको पता है एपीसी पेशावर का जो वाक़या हुआ तो फिर सबको इकट्ठा बिठाया गया और सबको बिठा के एक उनके सामने पिक्चर प्रेजेंट की गई। अब ये जो दहशत गर्दी का मामला है ये बड़ा कॉम्प्लेक्स मामला है। अफ़गानिस्तान में अगर आप मुझे इजाज़त दें तो इसकी मैं आपको बुनियादी वजह भी आज बताता हूँ। इसमें इशू ये है कि कोई जब इंटरनल डिस्प्लेसमेंट हुई, जब रद्दुल फसाद हुआ तो दो दो किस्म की जो है ना वो इंटरनल डिस्प्लेसमेंट हुई। एक तो बन्नू में जब आए थे तो वो Pakistan के अंदर हुई, दूसरी डिस्प्लेसमेंट जो फैमिलीज़ अफ़गानिस्तान चली गई। अब वहाँ पे तीस चालीस पचास हज़ार के करीब आ, pakistani पश्तून जो हैं अफ़गानिस्तान में हैं। अब वो वहाँ की गवर्नमेंट ये कह रही है कि आप इनको वापस लें। अब प्रॉब्लम ये आ रहा है कि वो ऐसे ही आप समझें जैसे पार्टीशन के वक्त कोई जब यहाँ से लोग उधर चले गए, उधर से लोग इधर आ गए, तो फिर उन्होंने उनकी जो प्रॉपर्टीज़ हैं या जो मामलात हैं बात हैं वो वो जो है उनको डील कर लिया, उसको हो गया। अब जो वापस आते हैं और उसके बाद वहाँ पे एक पख्तून कल्चर है, उसमें लोगों के कत्ल हुए हुए हैं। हमारे लोग जो हैं वो वो एक दूसरे से अगर वो वापस आएंगे तो वो भी एक बड़ा मसला बना हुआ है। लिहाजा इस वक्त जो है जब पिछली हुकूमत थी तो अफ़गानिस्तान के ऊपर मैं कुछ दो तीन मीटिंग्स होती थी हर वीक में। आज Pakistan के ऊपर ये दबाव है कि आप उनको जो है उनके ख़िलाफ़ ऑपरेशन करें। अब ये ऑपरेशन करना आसान मामला नहीं है। हमारे इसके ऊपर, हमारी सोसाइटी में, हमारे लॉ एंड ऑर्डर पे, हमारे स्टेट के ऊपर इसके बड़े रिपरकशंस हैं, इसके इकोनॉमिक रिपरकशंस हैं, इसके लॉ एंड ऑर्डर से मुतल्लिक है, इसके सोसाइटी मसलन जिस उनको जब तक।
ठीक, इतना आसान नहीं। अच्छा, ये आपने।
कम अज़ कम एज ऑफ नाउ जो है वो बराह रास्त मुज़ाकरात इनके साथ नहीं होंगे। दूसरा उसमें जो अहम एक फ़ैसला हुआ है कि अफ़गान तालिबान को एक वाज़ेह पैगाम दिया जाएगा कि जो TTP और उनकी जो सेंचुरीज़ हैं वो Pakistan के लिए रेड लाइन है। तो आपने फ़ैसला करना है कि या तो आपने TTP को प्रोटेक्ट करना है या Pakistan के साथ ताल्लुकात को आपने बेहतर करना है, और उनको ये ऑप्शन दिया जाएगा कि आप इसका कुछ हल निकालें, इस थ्रेट को न्यूट्रलाइज करें, और अगर आप उस थ्रेट को न्यूट्रलाइज नहीं करते तो फिर Pakistan के पास तमाम जो ऑप्शंस हैं वो मौजूद हैं। Pakistan अपनी सलामती के लिए ये भी इंडिकेशन है कि जो क्रॉस बॉर्डर अटैक्स हैं वो कर भी सकता है। और माजी में एक दो दफ़ा Pakistan ने इस तरह की कार्रवाई की भी है, जिसके नतीजे में अफगान तालिबान मजबूर हुए कि वो TTP को मुज़ाकरात की टेबल पर लाए। अब जो हतमी फैसला है, जो मेरी इत्तला है कि आगे इस चीज़ को कैसे परसू करना है, वो होगा पीर के रोज़।
नमस्कार दोस्तों, जय हिंद। दोस्तों, TTP ने Pakistan के kuchh ilako पर कब्जा करके अपनी सरकार बना ली है। आपको याद होगा Pakistan के केपी के राज्य में TTP ने Pakistan के काउंटर टेररिज्म डिपार्टमेंट पर कब्जा किया था। वहां पर भी पाकिस्तानी सेना ने काफ़ी ज़्यादा संघर्ष के बाद वो छीना था। लेकिन अब pakistani media का कहना है कि kuchh ilako ने TTP ने कब्जा करके हुकूमत बना ली है। साथ ही साथ TTP का कहना है कि पूरे Pakistan में अपनी सरकार को बनाएंगे। बहुत जल्द ही Pakistan के इस्लामाबाद पर भी अपना कब्जा कर लेंगे, क्योंकि TTP को तालिबान का पूरा सपोर्ट हासिल है। साथ ही साथ बीएलए भी TTP के साथ मिल चुका है। अब Pakistan की बहुत बड़ी तबाही आने वाली है, क्योंकि Pakistan इस वक्त आतंकियों के बीच में अकेला पड़ चुका है। अब Pakistan की खैर नहीं रहने वाली है, क्योंकि तालिबान भी अमेरिका से डायरेक्ट मिल रहा है। pakistani media का कहना है कि कतर में अमेरिका ने डायरेक्ट तालिबान से मुलाकात की है, अमेरिका से उन्होंने बातचीत भी की है, जो कि Pakistan की दलाली के डॉलर बिल्कुल बंद हो जाएंगे। जब तालिबान और अमेरिका के बीच मुलाकात होगी तो Pakistan के सारे रास्ते बंद हो जाएंगे। आपकी क्या राय है कमेंट में ज़रूर शेयर करें। यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, कमेंट करें और शेयर करें। जय हिंद, वंदे मातरम।